Hey guys, welcome to study block. इस वीडियो में हम पंच प्रयागों में सबसे आखिरी प्रयाग देवप्रयाग के बारे में जानेंगे। देवप्रयाग उत्तराखंड राज्य के टिहरी गढ़वाल जिले में स्थित है। यहाँ अलकनंदा नदी और भागीरथी नदी का संगम होता है। दोनों ओर से ऊंचे पहाड़ों से घिरा हुआ यह संगम बेहद खूबसूरत अनुभूति देता है। अलकनंदा नदी संतोपथ से और भागीरथी नदी गंगोत्री ग्लेशियर के गौमुख नामक स्थान से निकलती है। बाएं ओर से अलकनंदा और दाएं ओर से भागीरथी नदी आपस में यहाँ मिल जाती हैं। यह स्थान बहुत ही पवित्र और खूबसूरत है। गढ़वाल क्षेत्र में भागीरथी नदी को सास और अलकनंदा नदी को बहू कहा जाता है। संगम के बाद इस नदी को गंगा नदी के नाम से जाना जाता है। अतः देवप्रयाग को गंगा नदी की जन्मभूमि के रूप में जाना जाता है। गंगा नदी के निर्माण में सभी पंच प्रयागों यानी विष्णु प्रयाग, नंद प्रयाग, कर्ण प्रयाग, रुद्रप्रयाग और देवप्रयाग की महत्वपूर्ण भूमिका है। मान्यताओं के अनुसार भागीरथी नदी ही गंगा नदी है, जिस कारण कुछ लोग गंगा नदी का उद्गम गौमुख से ही मानते हैं। इन सभी तीर्थ स्थानों सहित देवप्रयाग भी धार्मिक दृष्टि से एक महत्वपूर्ण तीर्थ स्थान है। ऋषिकेश से देवप्रयाग की दूरी केवल 70 किलोमीटर है। पंचप्रयाग की यात्रा करते हुए यह स्थान सबसे पहले पड़ता है। इस स्थान से कई पौराणिक कथाएं जुड़ी हुई हैं। रामायण काल में लंका विजय के बाद भगवान श्री राम ने माता सीता का जब त्याग किया था तो उन्हें लक्ष्मण जी ने ऋषिकेश से आगे तपोवन में छोड़ दिया था। वह स्थान देवप्रयाग से कुछ ही दूरी पर स्थित है। तब से उस स्थान को सीता विदा नाम से जाना जाने लगा। कहा जाता है कि जब राजा भागीरथ ने गंगा को पृथ्वी पर उतरने के लिए राजी किया, तब 33 करोड़ देवी देवता भी गंगा के साथ स्वर्ग से उतर आए और उन्होंने अपना निवास स्थान देवप्रयाग में बना लिया। माना जाता है कि यहाँ देव शर्मा नाम के एक तपस्वी ने विष्णु जी को प्रसन्न करने की कड़ी तपस्या की थी। उन्हीं के नाम पर इस स्थान का नाम देवप्रयाग पड़ा। देवप्रयाग को सुदर्शन क्षेत्र कहा जाता है। यहाँ एक भी कौवे दिखाई नहीं देते हैं, जो कि अपने आप में एक आश्चर्य की बात है। यहाँ के मुख्य आकर्षण स्थलों में शिव मंदिर, रघुनाथ मंदिर, भरत मंदिर, माँ गंगा मंदिर, डंडा नागराज मंदिर और चंद्रवदनी मंदिर मुख्य हैं। आपको यह जानकारी कैसी लगी हमें ज़रूर बताएं।